हर कोई बात करता है कि Retirement planning करनी है और S I P सबसे बढ़िया टूल है Retirement planning का। तो आज हम लोग समझते हैं इस वीडियो में कि Retirement planning with S I P क्या है, उसके बेनिफिट्स क्या हैं, नुकसान। सो डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं इस वीडियो में, अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नमस्कार, मैं हूं Viplav Majumdar, founder of Plan Your World Training Academy. हमने प्लान your world इसीलिए बनाया ताकि आप अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजन स्वयं ले सकें सही तरीके से। नॉर्मली आपने अपनी राय, आप एक बिलीव करते हैं एक बात को कि अच्छा बुरा क्या है, अच्छा बुरा इन्वेस्टमेंट की सोच आपने डेवलप की है ऐसे लोगों से जो आपके इर्द गिर्द हैं। बस उनमें से कोई भी ऐसा नहीं जो मिडिल क्लास से अमीर हुआ हो और वो आपकी ग्रोथ में इंटरेस्टेड हो। तो मनी मैनेजमेंट स्किल सीखिए मेरे साथ, सत्रह सालों के एक्सपीरियंस के साथ मैंने इसको सिंपल किया है। मनी आईक्यू क्लास के रिकॉर्डेड वर्जन से आप ले सकते हैं इसको जस्ट फोर हंड्रेड नाइंटी नाइन में, लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर plan your world dot com website से आप ले सकते हैं इसको। S I P से रिटायरमेंट की जब बात आती है तो सबसे पहला मुद्दा आता है कि आप अगर मान लेता हूं आपकी उम्र चालीस है, आप साठ की एज पे रिटायर होने वाले हैं और यहां से आगे का सफर। सो, अधिकांश लोगों की अगर बात करूं तो रिटायरमेंट की जब बात करते हैं तो हम लोग क्या बोलते हैं, हमें क्या दिखाई देता है। एक बच्चा जैसे एजुकेशन में पढ़ाई करता है, मान लीजिए क्लास टेंथ का बच्चा है तो वो बोलेगा ठीक है मैं पढ़ाई कर रहा हूं, एग्जाम दे दूंगा, जो नंबर आएगा उससे काम चल जाएगा। तो आप भी कहते हो हाँ ठीक है, लेकिन यहीं पे एक विनर बच्चा है, वो क्या बोलता है, कहता पूरा सिलेबस देखूंगा, ढंग से पढ़ूंगा, एक एक चीज अगर मैंने पढ़ ली है और मैंने व्याख्यान कर दिया एग्जाम में तो फिर मुझे टॉप करने से कोई रोक नहीं सकता। तो सीधे तरीके से अगर बात करें, अगर आप अपने रिटायरमेंट, दो तरह का रिटायरमेंट है, एक है गुजारे वाला कि ठीक है जैसा जीवन होगा भाई मैं यहां से इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर रहा हूं, एक पैसा बनाऊंगा, जो होगा देखा जाएगा। एक है ये रिटायरमेंट और दूसरा रिटायरमेंट है जहां पे आप अपने रिटायरमेंट को प्लान करते हैं। तो सबसे पहले समझ लें इस प्लानिंग के दो पार्ट हैं। पार्ट क्या है, एक पार्ट जो दिखने में आसान लगता है बट यही आपके लिए सबसे ज्यादा भ्रामक है और इसी वजह से गलतियां होती हैं। वो क्या है, चालीस की उम्र से शुरू करूंगा इन्वेस्टमेंट करना और एक कॉर्पस बनाऊंगा, रिटायर हो जाऊंगा। This is the strategy of people, normal strategy. और इसी वजह से मैं कहता हूं ninety nine percent people can not retire with money. क्यों? साठ की उम्र पे मेरी उम्र जो भी हो, एच आर तो रिटायर कर देने वाला है, लेकिन पैसा नहीं होगा तो काम तो करना ही पड़ेगा, ये बात में कोई डाउट नहीं है। अब मुद्दा क्या आता है, सही तरीका क्या है? सही तरीका यह है आपका सिलेबस। सो, पहला पॉइंट आया डिपेंडेंट। कौन कौन डिपेंडेंट्स होंगे आपके, क्योंकि इस एक्यूमुलेशन फेज के अंदर में आप इन्वेस्ट करते हो और इस फेज में आप इसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, सो ये पैसा आपके घर पे वापस आता है उस फेज में। अब मुद्दा यह है कि यही तो मेरा सिलेबस है, सो जो पैसा मुझे वापस आएगा, सो आप चाहे यहां पे अगर बात करें कि मैंने दस हज़ार की एस I P कर दी, बीस हज़ार की एस I P कर दी, अल्टीमेटली हम पहुंचेंगे कहां, और हर एक का खर्चा अलग अलग है। अब अगर मैं आपसे कहूं कि थोड़ी देर के लिए कि मेरा रिटायरमेंट कैसे होगा, अब मैं बोलता हूं मुझे मान लीजिए डेढ़ लाख रुपए महीना चाहिए रिटायरमेंट के लिए, तो कितने कॉर्पस की जरूरत होगी? मान लीजिए मैं कह दूं मेरी रिक्वायरमेंट पचास हज़ार रुपये महीना है, तो कैसे फंड की जरूरत पड़ेगी, कितना कॉर्पस लगेगा? अगर दस हज़ार की जरूरत है तब? तो हर केस में अलग अलग है। मुद्दा बहुत सिंपल है, जो आपके एक्सपेंसेस हैं ये एक्सपेंसेस महंगाई के साथ आपको इस फेज में भी चाहिए, महीने का खर्चा। सो क्या महीने के खर्च हम कम कर पाएंगे? हम कितने साल तक जीवित रहने वाले हैं, हमको जोड़ना पड़ेगा। हॉस्पिटल जाना है तो उसके बिल भी चाहिए, डॉक्टर्स को दिखाना है तो वो भी पैसा भी रेगुलर बेसिस पर चाहिए, इंश्योरेंस से कवर तो नहीं मिलता आपको। अब मुद्दा यह आया कि वंस we know कि एस I P मुझे करनी है, तो नॉर्मल के तरीका क्या है कि मैंने एक अमाउंट तय किया और मैंने इसको बना लिया। तो हम पहले आपकी अप्रोच पे देख लेते हैं कि क्या होने वाला है। सबसे पहले समझ लेते हैं, हमने एक एस I P शुरू की और उससे कॉर्पस बनाना है, तो कॉर्पस कैसे बन रहा है? सो, मैंने लिया कि अगर मैं दस हज़ार रुपये महीने की एस I P करता हूं और मान लेते हैं कि हम ये S I P monthly mode पे कर रहे हैं और डायरेक्ट प्लान में कर रहे हैं, क्योंकि रेगुलर प्लान में अगर करते हैं तो अनजाने में बहुत ज़्यादा पैसा हमें देना पड़ता है कमीशन के तौर पे। सो दो प्लान है, डायरेक्ट और रेगुलर का क्या फ़र्क है? रेगुलर प्लान क्या है कि आपने एक म्यूचुअल फंड का नाम लिया, आपने तीस साल की एस I P की, बीस साल की एस I P की, आपने लंबे समय तक पैसा दिया और पैसा देने के बाद आपको पता नहीं है कि एक से सवा परसेंट आपके पैसे में से फंड वैल्यू से हर साल कटता है, जिसकी रकम बहुत ज़्यादा होती है। सो, मैंने यहाँ तीस साल का फंड लिया है, मैं बारह परसेंट पे लेता हूँ रिटर्न, तो मैच्योरिटी वैल्यू बनती है तीन करोड़ आठ लाख रुपए। ये रेगुलर प्लान है। अगर सेम प्लान आपने डायरेक्ट में लिया तो आपकी वैल्यू बनती है लगभग सवा तेरह पे लेता हूँ, and this comes to three crore ninety five lakhs rupees. So अगर मैं इसकी बात करूं कि लगभग सत्तासी लाख रुपए किस बात का आपने नुकसान लिया तो पता नहीं है, क्योंकि एजेंट को भी आपके आपके एजेंट्स को इसका अंदाज़ा तक नहीं होता। चलिए खैर, हम लोग बात करते हैं डायरेक्ट प्लान के ऊपर, हमने इस कैलकुलेशन को किया। अब हम ऐसे ले लेते हैं कि इस व्यक्ति ने एक एस I P की बीस हज़ार की एस I P मैं ले लेता हूं, बीस हज़ार की एस I P की बीस साल के लिए टेन्योर है और बीस साल में सवा तेरह परसेंट के हिसाब से पैसा बनता है दो करोड़ चौदह लाख रुपए। अब दो करोड़ चौदह लाख रुपए हमारे पास हो गए रिटायरमेंट के टाइम पे। इस पैसे से अब हम देख लें, क्योंकि यही तरीका रहता है हमारा। चलिए हम देखते हैं ये पैसा अब हमारा कितने समय तक चलेगा रिटायरमेंट के बाद। तो हमने चालीस साल का व्यक्ति लिया, बीस साल पे रिटायरमेंट है, दो करोड़ चौदह लाख रुपए के साथ ये रिटायर होने वाले हैं।
सो, अगर हम बात करें एनुअल इंटरेस्ट रेट की तो हम इसको कर देते हैं छः परसेंट उस वक्त का। और पचास हज़ार की अगर लाइफस्टाइल है आज की डेट में किसी भी परिवार का, जो चालीस का व्यक्ति है उसकी लाइफस्टाइल ये है। अब इस कंडीशन में अगर आप देखें तो ये पैसा खत्म हो जाएगा अड़सठ की उम्र में। आपने एस I P किया, क्या एस I P गलत है? बिल्कुल नहीं, एस I P बहुत अच्छा है। फिर गलती कहां पे हुई? गलती हुई रिटायरमेंट को प्लान करने में, because मेरे लिए कॉर्पस अलग है। सो, सबसे पहले तय होगा कि हमारा कॉर्पस कितना लगेगा। Once we know the corpus, so अगर मैं बात करूं किसी भी व्यक्ति की, उसके कॉर्पस के रिक्वायरमेंट की, सो हमने यहां पे लिया चालीस के व्यक्ति की एज और चालीस पे हम प्लान कर रहे हैं सिक्सटी इयर्स पे रिटायरमेंट, पचास हज़ार का खर्चा है, तो रिक्वायरमेंट क्या है? फिक्स्ड डिपॉजिट से लेते हैं आठ करोड़ रुपया लगेगा, म्यूचुअल फंड से छः करोड़, कमर्शियल पे जाते हैं तो एक करोड़ रुपया। सो अलग अलग इन्वेस्टमेंट से अलग अलग अमाउंट की जरूरत बनती है। पॉइंट क्या है हमारे सामने, अगर म्यूचुअल फंड को आपने चुना है इनकम लेने के लिए तो डिफरेंट सोर्सेज ऑफ इनकम आपके पास में है। बट अगर आप एम एफ की बात करें तो क्या हम बकेट स्ट्रेटेजी चला सकते हैं? क्या हम वहां पे एस डब्ल्यू पी ले सकते हैं पूरे टेन ईयर के लिए? शायद नहीं। कारण क्या है? जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं आपको एहसास हो रहा होगा बहुत सारे पॉइंट्स आपके मिसिंग हैं। इन्वेस्टमेंट के बारे में मन में आता है कि ये सारी चीज़ें तो मैं जानता ही नहीं था, बहुत सारे पॉइंट्स गलत ही बताए गए। किसने बताया? बैंक ने, इंश्योरेंस कंपनीज ने, जानबूझ करके, ताकि आप अपना पैसा उनके साथ इन्वेस्ट करें। मुद्दा आपके रिटायरमेंट का है। जब आपका रिटायरमेंट है, इंपॉर्टेंट पार्ट is एक एक दिन की इनकम। तो ना तो हम बकेट स्ट्रेटजी पे जा सकते हैं, लोग बोलेंगे बकेट स्ट्रेटजी पे जाया जा सकता है। सो एस I P आपने किया, अगर आपका टारगेट है कि छह करोड़ रुपए आपको बनाने हैं, क्या एक चालीस की एज का व्यक्ति एस I P कर सकता है? एस I P की अगर मैं बात करूं तो उनकी एस I P होगी लगभग लगभग अट्ठासी हजार रुपए महीने की। कितने लोग अट्ठासी हजार रुपए महीने की एस I P कर सकते हैं? बहुत ज्यादा लोग तो नहीं कर सकते। अब मुद्दा क्या बन गया, फिर आपके लिए दूसरी प्लानिंग की जरूरत पड़ेगी। लेकिन अगर एस I P से आप कर सकते हैं तो what should be the strategy? Strategy should be very simple. आपको एस I P करनी चाहिए, स्टेप अप एस I P आपको करनी चाहिए। हर साल आप अपनी एस I P का जो कंट्रीब्यूशन है, इन्वेस्टमेंट अमाउंट है, इसको आप बढ़ाते चलें। सो रेगुलर बेसिस पे जब आप इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएंगे so it will look like this. So पहले आपने बीस हज़ार से शुरुआत की, अट्ठासी की ज़रूरत है हालांकि यहाँ पे। सो अगर पचास हज़ार से भी शुरुआत की, पच्चीस हज़ार से भी शुरुआत की, तो आप उसको करियर के साथ बढ़ाते जाएं। लेकिन आपको एक बात का एहसास हो गया होगा, retirement is one of the toughest part of life and no adviser talks about this.
S I P की जब आप बात करते हो तो that is not the retirement planning option, it's a way of investment. पहला पॉइंट है कस्टमाइज्ड हमारा कॉर्पस निकालना। एफ डी लूंगा, म्यूचुअल फंड लूंगा या मैं किसी भी दूसरी तरीके के इनकम ऑप्शन पे जाऊंगा, हर एक पे अलग अलग तरह से मेरे रिटायरमेंट प्लानिंग होने वाली है। आपको ये चीज़ डिटेल में सीखने की ज़रूरत है क्योंकि इसको दस मिनट की वीडियो में नहीं बताया जा सकता। हाँ, एस I P आप करना चाहते हैं, आप अट्ठासी हज़ार की एस I P कर सकते हैं, तो आप एस I P कर सकते हैं अपने रिटायरमेंट के लिए अगर आपकी उम्र चालीस है। अगर आप पचास पे हैं तो एस I P से नहीं होगा। देखिए, मीनिंगफुल रिटायरमेंट चाहिए या हमें सिर्फ नाम खातिर चाहिए। अगर आप एस I P से चलेंगे तो आपको हर साल की एस I P करनी है। हर साल आपकी जब इनकम बढ़े, सेविंग्स बढ़े, तो वहां से एस I P का अमाउंट बढ़ाएं। बट रिटायरमेंट प्लानिंग आपको सीखने की जरूरत है क्योंकि कम पैसे से रिटायरमेंट प्लानिंग पॉसिबल है। सत्तर लाख, चालीस लाख से भी हो सकता है, लेकिन आपके जीवन में कोई एडवाइजर नहीं है जो इसके बारे में बात करेगा, आपको ही करना पड़ेगा। और retirement planning is one of the toughest part for you and your spouse. आपको प्रॉपर ट्रेनिंग लेकर के ही रिटायरमेंट प्लानिंग करनी चाहिए एंड इमीडिएटली करनी चाहिए। जितना लेट करेंगे उतना नुकसान होने के चांसेस हैं। अपनी रिटायरमेंट प्लानिंग की शुरुआत आप खुद पढ़ाई करके करें। Hardly you need to invest six hours and four hundred ninety nine rupees. Link is in the description. Start learning now.